बाइबल अध्ययन श्रृंखला के अंदर आपका हार्दिक स्वागत है। प्रभु आपको बहुत बहुत आशीष दे। आपने समय निकाला वचन को सीखने के लिए, इसका प्रतिफल परमेश्वर आपको स्वयं देगा। मेरा विश्वास है जितना आनंद मैं वचन को सीखने में ले रहा हूँ, उतना ही आनंद और उससे बढ़कर आनंद पवित्र आत्मा आपको प्रदान करेगा, ताकि आप इस वचन का आनंद लेकर इसको सीखकर अन्यों को सिखाने वाले आप ठहर जाएंगे। चलिए पहले प्रार्थना कर लेते हैं। परमपिता परमेश्वर, हम आपका धन्यवाद देते हैं जीवित वचन के लिए। प्रभु, आपका वचन हमारे लिए मन्ना है, आपका वचन हमारे लिए पौष्टिक आहार है और हम चाहते हैं प्रभु आपके वचन का सेवन दिन प्रतिदिन हम कर सकें। सहायता करिए पवित्र आत्मा, प्रभु यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन और आमीन। पांचवें अध्याय की पहली आयतों को मैं पढ़ूं उससे पहले कुछ बातें आपसे कह देता हूं। ये जो विचार है पांचवें अध्याय की शुरुआती आयतों का, वो यहाँ शुरू नहीं हुआ है। चौथे अध्याय की सोलहवीं आयत से वो विचार शुरू हुआ है। तो आप पूछेंगे फिर यहाँ अध्याय क्यों शुरू हो रहा है? लिखने वालों ने एक चर्म पत्री पर इसे लिखा, एक ही विचार को वह लिखते चले गए। और जब इसका अध्यायों में और आयतों में विभाजन हुआ तो कई बार ऐसी जगहों पर यह विभाजन हुआ है जो कि हम जब पढ़ते हुए आते हैं तो हमको समझ में आएगा कि वहाँ ये विभाजन होना नहीं चाहिए था। ऐसा ही एक विभाजन हम पांचवें अध्याय पर देखते हैं। तो मूल विचार चौथे अध्याय की सोलहवीं आयत से शुरू हो चुका है। हमारा पल भर का हल्का सा क्लेश हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण और अनंत महिमा उत्पन्न करता जाता है। हम देखी हुई वस्तुओं को नहीं, अनदेखी वस्तुओं पर हम विश्वास करते। ये सारा जो विचार है वे चार सोलह से लगाकर पांचवें अध्याय की दसवीं आयत तक आपको मिलेगा। तो आप अगर इसको पढ़ रहे हैं तो चार सोलह, सत्रह, अठारह जरूर पढ़ लें। उसके बाद आप पांचवें अध्याय की पहली आयत में आएंगे। चलिए मैं आपके लिए पहली आयत पढ़ता हूँ। क्योंकि हम जानते हैं कि जब हमारा पृथ्वी पर का डेरा सरीखा घर गिराया जाएगा तो हमें परमेश्वर की ओर से स्वर्ग पर एक ऐसा भवन मिलेगा जो हाथों से बना हुआ घर नहीं परंतु चिर स्थायी है। बाइबल के अंदर आशा से भरे हुए वचन हैं, उनमें से एक ये आयत है। हम जानते हैं, पौलुस कह रहा है मैंने तुम्हें सिखाया है, कुरिन्थ के विश्वासियों तुम जानते हो, हम जानते हैं। क्या जानते हैं? कि जब हमारा पृथ्वी पर का डेरा सरीखा घर गिराया जाएगा। पौलुस किसकी बात कर रहा है? शरीर की बात कर रहा है। पृथ्वी के लिए हमें दिया गया शरीर है और इस शरीर के अंदर पाप ने प्रवेश किया और पाप के प्रभाव के कारण मृत्यु ने प्रवेश किया है। ओके, और आप देखिए क्या कह रहा है वो, डेरा सरीखा घर। डेरा मतलब तंबू, यात्रा में कोई जाता है, लंबी यात्रा में, तो अपने साथ तंबू लेकर उस समय में लोग जाते थे। उस समय पर होटल या रेस्टोरेंट्स नहीं होते थे, तो वे तंबू साथ लेकर जाते थे। रात होती थी, तंबू तानते थे, तंबू में रहते थे, सुबह उठकर तंबू को मोट कर फिर अपनी यात्रा को वो लोग शुरू करते थे। तंबू हमेशा बनी रहने वाली चीज़ नहीं। तंबू रात को लगाया, सुबह हटा दिया। हमारा शरीर भी पौलुस मानो यह कह रहा है कि हमेशा ऐसा ही शरीर बना नहीं रहेगा। दूसरी बात, तंबू झरझर हो जाता है, उसकी सिलाई उधड़ने लगती है, कपड़ा फटने लगता है। पौलुस कह रहा है मानो हमारा शरीर भी ऐसा ही है। तो तंबू परमानेंसी को नहीं दिखाता, तंबू वेयर एंड टेयर बोलते हैं इंग्लिश में, मतलब सिलाई उधड़ रही है, फट रहा है, उसको मेंटेनेंस की ज़रूरत है, ऐसा हम तंबू के बारे में देख सकते हैं। पौलुस खूबसूरत शब्दों का प्रयोग कर कर हमें हमारे पृथ्विक शरीर के विषय में सिखा रहा है। और क्या बोल रहा है? डेरा सरीखा घर, मतलब हमारा शरीर गिराया जाएगा, मृत्यु की ओर संकेत है। तो हमें परमेश्वर की ओर से, देखिए परमेश्वर की ओर से, एक बार और, परमेश्वर की ओर से स्वर्ग पर ऐसा भवन मिलेगा, स्वर्ग पर ऐसा भवन मिलेगा जो हाथों से बना हुआ नहीं। स्वर्ग पर ऐसा भवन मिलेगा। पौलुस क्या कह रहा है? हमको मकान मिलेगा, फ्लैट मिलेगा बाउंड्री वॉल के साथ। क्या इसकी ओर संकेत कर रहा है या एक नए शरीर की बात कर रहा है? इस अध्याय को अगर आप पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा कि पौलुस एक नए शरीर की बात कर रहा है, नए शरीर की। देखिए एक बार और, परमेश्वर की ओर से स्वर्ग पर ऐसा भवन मिलेगा जो मनुष्य के हाथों ने नहीं बनाया, और वो कैसा है? चिरस्थायी है, हमेशा हमेशा बना रहने वाला एक शरीर परमेश्वर मुझे और आपको देने जा रहा है। धन्यवाद देता हूँ आपके विश्वास के लिए, धन्यवाद देता हूँ परमेश्वर के प्रबंध के लिए कि ये शरीर झर्झर हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा, लेकिन प्रभु मुझे और आपको एक नया शरीर, एक नया शरीर हमेशा के लिए प्रदान करेगा। देखिए दूसरी आयत, इसमें तो हम कराहते और बड़ी लालसा रखते हैं। इसमें, किसमें? हमारे शरीर के अंदर हम कराहते हैं। कराहना शब्द दो बातों को हमें बता सकता है, सकारात्मक रीति से कराना, नकारात्मक रीति से कराना। सकारात्मक मतलब मुझे कुछ मिलने जा रहा है, मैं एक्साइटेड हूँ, मुझे प्रभु से कुछ इनाम मिलने जा रहा है और मैं कराता हूँ, प्रभु धन्यवाद, ओह कब मिलेगा, आहा क्या तेरी प्रतिज्ञा है प्रभु, तेरा धन्यवाद। ये कराना सकारात्मक है। नकारात्मक, मुझसे नहीं हो रहा, अब मुझसे सहा नहीं जा रहा, मैं इसको झेल नहीं सकता, ये नकारात्मक कराहना हो गया। अगर आप रोमियो की पत्री आठवें अध्याय का अध्ययन कर चुके हैं तो आप जानते हैं वहाँ पर तीन कराहने के बारे में लिखे हैं। रोमियो की पत्री आठवां अध्याय और उसके अंदर सृष्टि कराहती है, ऐसा पौलुस ने कहता है। बाईसवीं आयत में सृष्टि के कराहने के बारे में लिखा है। देखिए बाईस में क्या लिखा है, रोमियो आठ बाईस, क्योंकि हम जानते हैं कि सारी सृष्टि अब तक मिलकर कराहती और पीड़ाओं से पड़ी तड़पती है। उसके पश्चात आप देखेंगे तेईसवीं आयत के अंदर वहाँ लिखा है, वही नहीं पर हम भी जिनके पास आत्मा का पहला फल है, आप ही अपने में कराहते हैं। सृष्टि कराहती है, जिन्होंने आत्मा का फल पाया है वे कराहते हैं। और उसके पश्चात छब्बीसवीं आयत में आपको मिलेगा, इसी रीति से आत्मा भी हमारी दुर्बलता में सहायता करता है, क्योंकि हम नहीं जानते कि प्रार्थना किस रीति से करना चाहिए, परंतु आत्मा आप ही ऐसी आहें भर भर कर। तो सृष्टि कराहती है, जिन्होंने आत्मा का पहला फल पाया वे कराहते हैं, पवित्र आत्मा प्रार्थना करने वालों में कराहता है। खैर लौट कर आते हैं, इसमें तो हम कराहते और बड़ी लालसा रखते हैं कि अपने स्वर्गीय घर को पहन लें। झरझर हो रहा है, ताकत नहीं है, कमज़ोर हो रहा है, और इसलिए हम कराहते हैं, हम वेट कर रहे हैं। हमारे अंदर एक आशा है कि परमेश्वर हमें एक नया शरीर देगा, एक नया भवन देगा जो कभी भी टलेगा नहीं, चिरस्थायी रहने वाला भवन प्रभु मुझे और आपको देगा। तीसरी आयत कि इसके पहनने से हम नंगे न पाए जाएँ। क्या तात्पर्य है? पौलुस समझा रहा है कुरिन्थ के विश्वासियों को और हमें यह समझा रहा है कि मृत्यु के पश्चात परमेश्वर आपकी आत्मा को एक नया शरीर देगा, एक नया शरीर देगा। किस प्रकार का शरीर होगा हमने पहला कुरिन्थियों के पंद्रहवें अध्याय के अंदर देखा, लेकिन आगे भी आएगा, उसको मैं एक बार और आपको समझाऊँगा। लेकिन यहाँ देखिए, हम नग्न न पाए जाएँ, मतलब हमारी आत्मा बिना शरीर के नहीं रहेगी, बिना शरीर के नहीं रहेगी। जब ये पृथ्वी का डेरा गिरा दिया जाएगा, विश्वास करने वालों के लिए परमेश्वर की ओर से एक नए शरीर का प्रबंध होगा और इस रीति से हम नग्न नहीं पाए जाएँगे। चौथी आयत, और हम इस डेरे में रहते हुए बोझ से दबे कराहते रहते हैं। इस डेरे में रहते हुए बोझ से कराहते रहते हैं। बीमारी का बोझ, कर्जे का बोझ, उन्होंने क्या बोला, उन्होंने क्या कहा, समझ में नहीं आ रहा, जीवन का बोझ। देखिए, इस डेरे में रहते हुए हम कराहते रहते हैं क्योंकि हम उतारना नहीं वरन और पहनना चाहते हैं, ताकि वह जो मरनहार है जीवन में डूब जाए। पौलुस समझा रहा है कि शरीर के अंदर हम कराहते हैं और हम ये आशा करते हैं, आग्रह करते हैं कि प्रभु वो नया शरीर तो हमें प्रदान कर, वो अनंत काल के लिए जो तूने हमारे लिए तैयार किया है, उस भवन में, उस धाम में तू हमें ले चल, हमारी आत्मा को पहुंचा दे। क्योंकि हम उतारना नहीं वरन पहनना चाहते हैं, ताकि वह जो मरणहार है जीवन में डूब जाए। मरणहार जीवन में डूब जाए। मरणहार हमारा शरीर है और जो जीवन है परमेश्वर के पास से वो हमें देगा। हमारा मरणहार शरीर जीवन में हमेशा हमेशा के लिए डूब जाएगा। आप विश्वास करते हैं कि जो आप ये पढ़ रहे हैं और आप सुन रहे हैं, होने जा रहा है, एक नया शरीर, मरणहार शरीर जीवन में डूब जाएगा और आपको जीवन, अनंत जीवन परमेश्वर आपको प्रदान करेगा। तो कुल मिलाकर पौलुस यहाँ पर मृत्यु और उसके बाद के जीवन के बारे में बात कर रहा है। मृत्यु लोगों के लिए भय का कारण है, मृत्यु लोगों के लिए निराशा का कारण है, और बाइबल के अंदर भी मृत्यु को मनुष्य का सबसे बड़ा और आखिरी दुश्मन माना गया है। हमने पहला कुरिन्थियों पंद्रहवें अध्याय के अंदर अद्भुत तरीके से इस विषय के बारे में अध्ययन किया था। लेकिन यहाँ पर मैं कुछ नई बात आपको देना चाहता हूँ। पौलुस मृत्यु के बारे में अलग अंदाज में भी कहता है। कुछ आयतें मैं आपको देता हूँ, आपको उसके बारे में समझ में आएगा। रोमियो की लिखी हुई पत्री छठे अध्याय की दूसरी आयत में पौलुस कहता है, मैं पाप के लिए मर गया, मैं पाप के लिए मर गया हूँ। फिर उसके बाद उसी अध्याय की छठी आयत, रोमियो की पत्री छठे अध्याय की छठी आयत में वो कहता है, मैं पुराने मनुष्यत्व को क्रूस पर चढ़ाता हूँ। मैं पाप के लिए मर गया, मेरा पुराना मनुष्यत्व क्रूस पर चढ़ाया गया है। फिर उसके बाद गलातियों की पत्री दूसरे अध्याय की 19 आयत के अंदर पौलुस कहता है, मैं व्यवस्था के लिए, मैं व्यवस्था के लिए मर गया, व्यवस्था के लिए मर गया। गलाती 6:14 में वो कहता है, मैं संसार की दृष्टि में और संसार मेरी दृष्टि में मर गया है, मैं क्रूस पर चढ़ा दिया गया हूँ, मैं क्रूस पर चढ़ा दिया गया हूँ। और कुलुस्सियों को लिखी हुई पत्री दूसरे अध्याय की 20 आयत में पौलुस कहता है, मैं संसार की आदि शिक्षाओं के लिए, संसार की आदि शिक्षाओं के लिए, मैं ऐसे ज्ञान के लिए मैं मर चुका हूँ, मैं मर चुका हूँ। पौलुस मृत्यु से डरता नहीं था। पौलुस के पास एक आशा थी कि परमेश्वर ने मेरे लिए एक नया भवन तैयार किया है, एक नया शरीर तैयार किया है, और इसलिए मैं निश्चिंत हूँ और निश्चिंत होकर मैं आगे बढ़ सकता हूँ। जिसने हमें इसी बात के लिए तैयार किया है। किस बात के लिए? आने वाले जीवन में नए शरीर के साथ परमेश्वर के साथ हमेशा रहने के लिए प्रभु ने हमें तैयार किया है। जिसने हमें इसी बात के लिए तैयार किया है वह परमेश्वर है, वह परमेश्वर है, जिसने हमें बयाना में आत्मा भी दिया है, बयाना में आत्मा भी दिया है।
प्रतिज्ञा करने वाला परमेश्वर है और प्रतिज्ञा करने के पश्चात मुझे और आपको समझाने के लिए, मुझे और आपको आश्वस्त करने के लिए उसने हमें पवित्र आत्मा बयाने के रूप में दिया है। एक फर्स्ट इंस्टॉलमेंट के रूप में उसने हमें दिया है। कई आयतें हैं, उसमें से दो आयतें मैं आपको पढ़कर बताना चाहता हूँ। दूसरा कुरिन्थियों पहला अध्याय उसकी बाईस आयत देखिए। दूसरा कुरिन्थियों पहला अध्याय उसकी बाईस आयत, जिसने हम पर छाप भी कर दी है और बयाने में आत्मा को हमारे मनों में दिया है। बयाने में फर्स्ट इंस्टॉलमेंट, इनिशियल इंस्टॉलमेंट के रूप में हमको पवित्र आत्मा दिया गया। उसके बाद इफिसियों को लिखी हुई पत्री पहले अध्याय की चौदह आयत में पौलुस इसी बात को हमें कहता है। देखिए इफिसियों की पत्री पहला अध्याय उसकी चौदह आयत, वो उसके मोल लिए हुओं के छुटकारे के लिए हमारी मिरास का बयाना है कि उसकी महिमा की स्तुति हो। मिरास का बयाना, आने वाली मिरास का बयाना है पवित्र आत्मा। पौलुस ये एक बार और यहाँ कह रहा है, जिसने हमें उसी बात के लिए तैयार किया है वह परमेश्वर है जिसने हमें बयाने में आत्मा भी दिया है। छठी आयत, अतः अतः इसलिए हम सदा ढाढ़स बांधे रहते हैं और ये जानते हैं कि जब तक हम देह में रहते हैं तब तक प्रभु से अलग हैं, क्योंकि हम रूप को देखकर नहीं पर विश्वास से चलते हैं। पौलुस कह रहा है हमको मालूम है, हम जानते हैं कि परमेश्वर ने हमारे लिए एक नए शरीर का इंतज़ाम किया है, इसलिए हम ढांढस बांधे रहते हैं और ये जानते हैं कि जब तक हम इस देह में हैं, इस डेरे में हैं, तो प्रभु से अलग हैं, प्रभु से दूर हैं, क्योंकि हम रूप को देखकर नहीं पर विश्वास से चलते हैं। चौथे अध्याय की अठारहवीं आयत में पौलुस ने कुछ यही बात वहाँ भी कही थी, मैं आपको पढ़कर बताता हूँ। चार का अठारह, और हम तो देखी हुई वस्तुओं को नहीं परंतु अनदेखी वस्तुओं को देखते रहते हैं, क्योंकि देखी हुई वस्तुएँ थोड़े ही दिन की हैं, परंतु अनदेखी वस्तुएँ सदा सदा बनी रहती। रोमियो की लिखी पत्री आठवें अध्याय की चौबीस आयत में भी ये बात पौलुस हमें समझाता है। इस आशा के द्वारा हमारा उद्धार हुआ है, परंतु जिस वस्तु की आशा की जाती है जब वो देखने में आए तो फिर आशा कहाँ रही? क्योंकि जिस वस्तु को कोई देख रहा है उसकी आशा क्या करेगा? परंतु जिस वस्तु को हम नहीं देखते यदि उसकी आशा रखते हैं तो धीरज से उसकी बाट जोहते भी हैं। आने वाली बातों की आशा, फ्यूचर होप के बारे में पौलुस उन्हें और हमें लिख रहा है और समझा रहा है। चलिए आगे चलते हैं। इसलिए हम ढांढस बांधे रहते हैं। एक बार और कह रहा है, इसलिए हम ढांढस बांधे रहते हैं और देह से अलग होकर प्रभु के साथ रहना और भी उत्तम समझते हैं।
देह में हैं तो प्रभु से दूर हैं। हमारा दिल करता है, हम चाहते हैं कि हम प्रभु के साथ रहें और इसके लिए हमको इस देह को छोड़ना होगा, इस देह को छोड़ना होगा। क्या पौलुस मृत्यु के बारे में सोच रहा है? दुख के कारण जो उस पर आया था उसके कारण क्या उसने कुछ ज़्यादा ही मृत्यु के बारे में सोचा? ऐसा लोग कहते हैं, लेकिन हमें इतना उतर कर सोचने की ज़रूरत नहीं है। हम इतना समझ सकते हैं कि पौलुस आने वाली दुनिया, आने वाला जीवन, आने वाले शरीर, प्रभु के साथ का उसके जीवन के बारे में हमसे कह रहा है। देखिए, इसलिए हम ढांढस बांधे रहते हैं और देह से अलग होकर प्रभु के साथ रहना और भी उत्तम समझते हैं, और ये सच्चाई भी है, हम समझते भी हैं और ये सच्चाई भी है। इस कारण हमारे मन की उमंग यह है कि चाहे साथ रहें, प्रभु के साथ रहें या प्रभु से अलग पृथ्वी पर हम रहें, पर हम उसे भाते रहें। पौलुस के जीवन का सारांश यही है, मैं प्रभु को प्रसन्न करना चाहता हूं। शरीर में हूं तो भी प्रभु को प्रसन्न करूंगा, उसकी उपस्थिति में रहूं तब तो हमेशा ही उसको मैं भाता रहूंगा। पौलुस यही बात कह रहा है, मेरे मन की उमंग यह है कि उसके साथ रहूं या उससे दूर रहूं, मैं उसे भाता रहूं। दसवीं आयत, क्योंकि अवश्य है कि हम सबका हाल मसीह के न्याय आसन के सामने खुल जाए। अब पौलुस अपने टोन को बदल रहा है और टोन को बदलते हुए कह रहा है, हमेशा हम उसके सामने रहेंगे, लेकिन प्रियो, कुरिन्थ के विश्वासियों, आज के विश्वासियों, प्रभु के साथ रहेंगे, लेकिन उससे पहले एक चीज़ होगी, सब बातों का खुलासा होगा, न्याय होगा, न्याय होगा। क्योंकि अवश्य है कि हम सबका हाल मसीह के न्याय आसन के सामने खुल जाए। होगा। आगे कि हर एक व्यक्ति अपने अपने भले बुरे कामों का बदला जो उसने देह के द्वारा किए हों पाए। पौलुस कुरिन्थ के विश्वासियों को कह रहा है, तुमने जो जो किया है उसका दंड या उसका प्रतिफल तुम्हें मिलेगा और तुम तैयार रहना, कोई भी ऐसी बात नहीं जो छिपी रहेगी, सब कुछ खोल दिया जाएगा। प्रभु के न्याय आसन के सामने खुलासा होगा, न्याय होगा, प्रतिफल और दंड भी वितरित किए जाएंगे कि हर एक व्यक्ति अपने अपने भले बुरे कामों का बदला जो उसने देह के द्वारा किए हों वहां पर पाए। किन किन बातों का न्याय होगा? मत्ती रचित सुसमाचार बारहवें अध्याय की तैंतीस आयत के आधार पर मेरे शब्दों का, आपके शब्दों का न्याय होगा। उसके पश्चात मेरे और आपके कार्यों का न्याय होगा। रोमियों की लिखी हुई पत्री चौदहवें अध्याय दसवीं आयत, मत्ती सोलह के सत्ताईस के आधार पर हमारे कार्य जो कुछ हमने देह में रहते हुए किए हैं उसके आधार पर मेरा और आपका न्याय होगा। तो शब्दों का न्याय होगा, कार्यों का न्याय होगा। एक और बात, मेरे सीक्रेट इंटेंशंस का भी न्याय होगा। गुप्त में जो मेरे हाव भाव थे ना, मेरे कार्य करने के पीछे के कारण, उनका भी न्याय होगा। रोमियो की पत्री दूसरे अध्याय की सोलह आयत के आधार पर इस बात को हम समझ सकते हैं। उसी के साथ लूका आठ सत्रह में भी यही बात लिखी है, मेरे शब्दों का, मेरे कार्यों का और मेरे इरादों का, मेरे इरादों का कि क्यों मैंने वो काम किया, उसका भी न्याय होगा। मेरी प्रार्थना है कि मैं और आप इस न्याय के दिन के लिए तैयार रहें, क्योंकि जब हमारा न्याय हो जाएगा प्रभु हमें एक नया शरीर देगा जो चिरस्थायी है, प्रभु के हाथ से बना हुआ है और हमेशा उसकी उपस्थिति में रहने के लिए मुझे और आपको दिया जाएगा। आप तैयार हैं क्या? प्रभु का धन्यवाद हो ये वचन के लिए जो मुझे और आपको आज तैयार कर रहा है उस आनंद जीवन के लिए। मेरी ये प्रार्थना है कि आप अपने आप को इस पृथ्वी पर रहते हुए, डेरे सरीखे घर के अंदर रहते हुए आने वाली महिमा के लिए अपने आप को तैयार करें। कुरिन्थ के विश्वासियों को वो चेतावनी दे रहा है, तुमने शरीर में रहते हुए गलत काम किए हैं, गलत लोगों को तुमने जगह दी है। पहला कुरिन्थियों के आधार पर ये बातें मैं बोल रहा हूँ। तुम्हारे मध्य में दूरियाँ हैं, ग्रुपिज्म है, अलग-अलग यूनिट्स में तुम रहते हो। ये सारे काम तुम्हारे लिए इनाम लेकर नहीं आएँगे, तुम्हारे लिए दंड लेकर आएँगे। अच्छा होगा कुरिन्थ के विश्वासियों कि तुम याद कर लो, कि तुम याद कर लो कि प्रभु के हाथ से मुझे और आपको इनाम पाना है। न केवल कुरिन्थ के विश्वासियों को, हमें भी याद करना है कि हम कैसी चाल चल रहे हैं। थोड़ी सी देर के लाभ के लिए, थोड़े से स्वार्थ के लिए, कुछ लोगों को खुश करने के लिए कहीं हम हमारे अनंत मिरास को खो न दें। प्रभु आपको बहुत बहुत आशीष दे।